दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको जानकारी दूंगा कि Google Pay का अकाउंट कैसे बनाएं, अकाउंट बनाने के बाद बैंक अकाउंट को कैसे ऐड करें और upi Id kaise banaye, इन सभी के बारे में आज मैं आपको ए टू जेड कंप्लीट जानकारी दूंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
आप प्ले स्टोर से Google Pay एप्लीकेशन को इंस्टॉल करेंगे और इंस्टॉल करने के बाद आप एप्लीकेशन को ओपन करेंगे और ओपन पे क्लिक करते ही आपके सामने नेक्स्ट पेज खुल के आ जाएगा और यहाँ पे आप मोबाइल नंबर इंटर करेंगे और मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद आप नीचे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और नेक्स्ट पे क्लिक करते ही आपके सामने नेक्स्ट पेज खुल के आ जाएगा और यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करेंगे और नीचे आप एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे और क्लिक करते ही यहाँ पे आपके मोबाइल नंबर को वेरीफाई किया जा रहा है। मोबाइल नंबर वेरीफाई होने के बाद आप इसको नीचे मोर पे क्लिक करेंगे, नीचे not now पे क्लिक करेंगे और अब आपका Google Pay में अकाउंट बन चुका है। और अब आप Google Pay में बैंक अकाउंट को ऐड करेंगे। तो बैंक अकाउंट को ऐड करने के लिए ऊपर ही आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा एडेड बैंक अकाउंट, आप इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करते ही ऊपर ही आपको यहाँ पर पॉपुलर बैंक देखने को मिल जाएंगी और नीचे भी आपको कई सारी बैंक देखने को मिल जाएंगी। तो आपका खाता किस बैंक में है आप यहाँ पे बैंक सेलेक्ट करेंगे, तो नहीं तो आप ऊपर सर्च भी कर सकते हैं। तो आपका खाता किस बैंक में है आप यहाँ पे बैंक का नाम सर्च भी कर सकते हैं। तो जैसे कि हमारा खाता स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में है तो हम यहाँ पे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया हम इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप परमिशन देंगे, आप यहाँ अलाउ पे क्लिक करेंगे और क्लिक करते ही यहाँ पे आप देख सकते हैं verify number with your bank. तो आपके मोबाइल नंबर को यहाँ पे एसएमएस के जरिए वेरीफाई किया जाएगा कि आपका मोबाइल नंबर बैंक में लिंक है या नहीं है। और अगर आप इस मोबाइल नंबर को चेंज करना चाहें तो आप इस चेंज पे क्लिक करके आप यहाँ पे वही मोबाइल नंबर इंटर करेंगे जो आपका बैंक में लिंक है। और अब आप नीचे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं finding account link with mobile number. तो हमारा यहाँ पे बैंक अकाउंट को फाइंड कर लिया गया है। तो जैसे कि हमारा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में यहाँ पे खाता है तो यहाँ पे आपके अकाउंट नंबर के लास्ट के चार अंक आपको देखने को मिल जाएंगे और यहाँ पे आपको ब्रांच नेम और आईएफएससी कोड देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर ही ऑटोमेटिक यहाँ पे upi Id यहाँ पे क्रिएट हो जाएगी। और अगर आप इस upi Id को चेंज करना चाहें तो आप एडिट पे क्लिक करके अपनी मर्जी का यहाँ पे upi Id बना सकते हैं। और अब आप नीचे प्रोसीड टू ऐड पे क्लिक करेंगे और प्रोसीड टू ऐड पे क्लिक करते ही आपका यहाँ पे बैंक अकाउंट सक्सेसफुली ऐड हो चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हैं अकाउंट एडेड सक्सेसफुली। और अब आप यहाँ पे सेट करेंगे यूपीआई पिन। तो जब भी आप पैसा ट्रांसफ़र करेंगे तो आप यूपीआई पिन के जरिए ही आप पैसा ट्रांसफ़र कर पाएंगे। तो यूपीआई पिन सेट करने के लिए यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा रीसेट पिन, आप इस पर क्लिक करेंगे।
और क्लिक करते ही यूपीआई पिन सेट करने के लिए आपको यहाँ पे डेबिट कार्ड की डिटेल देनी पड़ती है। तो यहाँ पे आप डेबिट कार्ड के लास्ट के छः अंक आप यहाँ पे इंटर करेंगे और यहाँ पे आप डेबिट कार्ड की मंथ और एक्सपायरी ईयर इंटर करेंगे और डेबिट कार्ड नंबर और एक्सपायरी डेट इंटर करने के बाद आप नीचे क्लिक करेंगे और क्लिक करते ही आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी सेंड किया जाएगा। तो यहाँ पे ओटीपी ऑटो फिल हो जाएगा और अगर ओटीपी ऑटो फिल नहीं होता है तो यहाँ पे आप ओटीपी इंटर कर देंगे। और अब आप यहाँ पे सेट करेंगे यूपीआई पिन, तो आपको यहाँ पे अपनी मर्जी का छह अंकों का आप यहाँ पे यूपीआई पिन इंटर करेंगे। और यूपीआई पिन इंटर करने के बाद आप यहाँ सो पे क्लिक करके आप यहाँ पे यूपीआई पिन भी देख सकते हैं। और अब आप नीचे चेक साइन पे क्लिक करेंगे। अब आप फिर से कंफर्म करेंगे तो यहाँ पे आप फिर से यूपीआई पिन इंटर करेंगे। यूपीआई पिन इंटर करने के बाद आप नीचे चेक साइन पे क्लिक करेंगे और चेक साइन पे क्लिक करते ही यहाँ पे आप देख सकते हैं यूपीआई पिन सक्सेसफुली सेट। तो आपका यहाँ पे यूपीआई पिन सेट हो चुका है। तो हमारा यहाँ पे सक्सेसफुली बैंक अकाउंट ऐड हो चुका है। और यहाँ पे आप फुल नेम इंटर करेंगे और नीचे आप टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करेंगे। और आपने यहाँ पे जो भी बैंक अकाउंट ऐड किया है, बैंक अकाउंट की डिटेल देखने के लिए आप सबसे ऊपर प्रोफाइल के आइकन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही यहाँ पे आप देख सकते हैं बैंक अकाउंट वन अकाउंट, आप इस पे क्लिक करेंगे। आपको यहाँ पे बैंक अकाउंट के लास्ट के चार अंक देखने को मिल जाएंगे। तो जो भी आपने बैंक अकाउंट ऐड किया है आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। और अगर आप और भी बैंक अकाउंट ऐड करना चाहते हैं, आप फिर से एडेड बैंक अकाउंट पे क्लिक करके आप और भी बैंक अकाउंट ऐड कर सकते हैं। और Google Pay में आप अपने रिवार्ड पॉइंट देखने के लिए आप इस रिवार्ड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको सारे रिवार्ड पॉइंट देखने को मिल जाएंगे। तो जितनी बार भी आप रिचार्ज करेंगे या पैसा ट्रांसफ़र करेंगे तो आपको यहाँ पे हर रिचार्ज और मनी ट्रांसफ़र पे आपको यहाँ पे रिवार्ड पॉइंट दिए जाते हैं। और Google Pay से पैसा ट्रांसफ़र करने के लिए यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा न्यू पेमेंट, आप इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करते ही आप यहाँ गॉट it पे क्लिक करेंगे। आपके सामने नेक्स्ट पेज खुल के आ जाएगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं ट्रांसफ़र मनी, तो आप बैंक ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं। अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड के जरिए आप डायरेक्ट बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं और आप फ़ोन नंबर के जरिए भी आप पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं और यूपीआई आईडी और क्यूआर कोड के जरिए भी आप पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं और आप अपने अकाउंट में भी पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और यहाँ से आप रिचार्ज और पे बिल भी कर सकते हैं। आप यहाँ से मोबाइल रिचार्ज और बिल पेमेंट भी कर सकते हैं। आप यहाँ बिल पेमेंट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कई सारे बिल पेमेंट के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। Electricity, DTH, Google Pay, gas cylinder booking. तो यहाँ से आप ऑनलाइन ही बिल पेमेंट कर सकते हैं। और अगर आप अपना अकाउंट बैलेंस देखना चाहें तो आप यहाँ व्यू अकाउंट बैलेंस आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप छः अंकों का यूपीआई पिन इंटर करेंगे और यूपीआई पिन इंटर करने के बाद आपको यहाँ पर अकाउंट बैलेंस देखने को मिल जाएगा। तो ऐसे दोस्तों आप Google Pay में अकाउंट बना सकते हैं। आशा करता हूँ दोस्तों आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।